हाँ जी, गुड मॉर्निंग सर। आज कौन सा चैप्टर, क्या फॉरेक्स हमारा ख़त्म हो चुका है? यस, तो आज बात किसकी करेंगे? Portfolio management. Portfolio management में अगर देखा जाए तो नए क्वेश्चंस है ही नहीं। टोटल मिलाकर दो नए क्वेश्चंस निकाला, उसमें से एक जो क्वेश्चन है उस उसमें नया कुछ था नहीं है, ऐसा कि वो क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, पर ठीक है यार, कुछ कुछ तो नया होना चाहिए ना चैप्टर में, इसलिए एक क्वेश्चन नया था, कोई दिक्कत की बात नहीं, वो मैं करवाऊंगा, मैं डिस्कस करूंगा उसको किस तरह से करना, वो ऑलरेडी डला हुआ है यूट्यूब में। एक क्वेश्चन है जो आपसे, जो पहला क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं, आ जाते हैं ना यार क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये जो पहला क्वेश्चन है ये कब आया हुआ है एग्जाम में, एक बार देख लेते हैं। तो ये आया है एग्जाम में 2019, ओल्ड सिलेबस में आया है। ये क्वेश्चन 100% आपसे बन जाता, नया कुछ नहीं है इसमें। This is beta management. Derivative में भी अगर देखा जाए तो इसी टाइप का एक क्वेश्चन मैंने करवाया हूँ बीटा मैनेजमेंट का। आ, ये क्वेश्चन आपसे बन जाता, पर फिर भी, आ, यहाँ करना है, इसलिए मैं आपसे थोड़ी बहुत बातें डिस्कस करूँगा। हाँ, इसके बाद वाला जो क्वेश्चन है वो नया है सर, वो आपको करना चाहिए। The following data relate to A limited portfolio X Y Z, number of shares है, प्राइस है और बीटा है। ठीक है, पोर्टफोलियो का बीटा निकालेंगे अगर बीटा मैनेजमेंट का क्वेश्चन है तो। The CEO is of opinion that portfolio is carrying a very high risk as compare to market. जो सीईओ है उससे ऐसा लग रहा है कि भाई ये जो पोर्टफोलियो हमने बनाया ये ज़्यादा रिस्की है, मार्केट से भी ज़्यादा रिस्की है, मतलब बीटा ज़्यादा होगा इसका, पोर्टफोलियो का बीटा। ठीक है, hence interested to reduce the portfolio systematic risk का मतलब बीटा, और बीटा कितना करना चाहते हैं, 0.95 करना चाहते हैं। तो पहली बात को हमको पोर्टफोलियो का बीटा निकालना ही पड़ेगा, वेटेड एवरेज से निकालेंगे। Treasury manager has suggested two below mention alternative. अब बीटा को मैनेजमेंट करना, बीटा को रिड्यूस करना, तो उसके दो अल्टरनेटिव है। पहला कि हम एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो में जो सिक्योरिटी है उसको डिस्पोज कर दे, कुछ सिक्योरिटी, और उसके बदले में हम रिस्क फ्री सिक्योरिटी को एक्वायर करें, रिस्क फ्री सिक्योरिटीज। ठीक है, दूसरा अल्टरनेटिव है कि आप डेरिवेटिव का यूज कीजिए, आप इंडेक्स फ्यूचर में शॉर्ट पोजीशन ले लीजिए, ये तो आपको आता है। बस क्या क्वेश्चन हम कर सकते थे आसानी से? क्या ये क्वेश्चन मुझे करवाने की ज़रूरत पड़नी चाहिए थी? बिल्कुल नहीं। देखते हैं क्या करना।
You are required to पहला interpret the opinion of CEO whether correct और नॉट. भाई ये जो सीईओ साहब है ये करेक्ट बोल रहा है कि नहीं? इट मीन्स वो कह रहा है कि यार हमारा पोर्टफोलियो मार्केट से ज़्यादा रिस्की है, सही या गलत? तो भाई पोर्टफोलियो बीटा निकाल लो, सिंपल सी बात है, तभी तो बता पाएँगे। बताओ, इन्होंने पहले ही बोल दिया कि हाँ भाई पहले हम ये निकालते ना portfolio beta, shares, number of shares को मार्केट प्राइस से मल्टीप्लाई करते तो ये आता, फिर वेट निकाला, फिर बीटा से multi, this is portfolio beta 1.4 है। इसका मतलब क्या ये ज़्यादा रिस्की है? यस। क्या सीईओ करेक्ट बोल रहा है? हाँ जी सर, बिल्कुल करेक्ट बोल रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। ठीक है, पहला पॉइंट में तो कुछ था ही नहीं। पोर्टफोलियो बीटा कितना है सर? 1.40। Point number 2, calculate the existing systematic risk. Systematic risk का मतलब बीटा, और बीटा कितना आ गया 1.4। तो ए और बी आसान, ए वैसे पहले नहीं पूछना चाहिए था, ए बाद में पूछना चाहिए था, ठीक है। Advise the value of risk free security to be acquired, ये इंपॉर्टेंट है। रिस्क फ्री सिक्योरिटी कितना एक्वायर करोगे, दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या हुआ मालूम है कि यार हमको बीटा कितना रखना है सर, बीटा रखना हमको 0.95। एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो हमारा कितना है सर, हमारा 20,000 लाख है, तो 20,000 लाख, 20,000 लाख, उसका बीटा कितना है 1.40, माइनस कुछ सिक्योरिटी हम बेच देंगे जिस एग्जिस्टिंग वाला 1.40 ही बीटा है, प्लस कुछ सिक्योरिटी खरीद लेंगे और रिस्क फ्री उसका बीटा कितना आ जाएगा 0, और डिवाइडेड बाय यहाँ क्या रहेगा 20,000। इस टाइप का क्वेश्चन क्या मैंने डेरिवेटिव्स में करवा रखा है? हाँ ठीक, ठीक है, बस तो देख लेते हैं, बीस हज़ार इंटू पॉइंट नाइन फाइव कर दो, बीस हज़ार इंटू पॉइंट नाइन फाइव, तो सर ये 19,000 आ गया, और बीस हज़ार इंटू वन पॉइंट फोर सर ये 28,000 आ गया, sir minus one point four zero x और वो तो जीरो हो गया, यस, तो एक्स का वैल्यू निकल जाएगा sir 28,000 minus 19,000 divided by 1.4, तो ये आ गया six four two eight point five seven lakhs. मैं calculation in rupees lakhs up to 2 decimal points, ठीक। या फिर दूसरा अल्टरनेटिव क्या है कि यार हमको पोर्टफोलियो बीटा कितना रखना है, हमें रखना 0.95, हाँ बोलो, हाँ। और फिर वेट के हिसाब से काम कर लीजिए। वेट मतलब 1.40 weight of A plus zero into weight of B, तो ये तो जीरो हो गया। वेट ऑफ ए नहीं निकाल लीजिए, weight of A is equal to one minus weight of A कर लो, क्या फ़र्क पड़ा, जैसे one minus weight of A zero ही आएगा, तो वेट ऑफ ए निकल जाएगा point nine five divided by one point four zero, point nine five divided by one point four zero, तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन। अच्छा टू डेसिमल पॉइंट बोला है तो इसको उन्होंने सिक्स एट ले रखा होगा राउंड ऑफ में, तो रिस्क फ्री का वेट निकल जाएगा minus one point three two one four है, पर राउंड आउट राउंडेड ऑफ करके पॉइंट थ्री टू भी ले सकते, thirty two percent risk free. अगर मेरे पास बीस हज़ार है, अगर मैं बीस हज़ार का point three two one four करूँ ना तो यही आ जाएगा, लेकिन राउंडेड ऑफ करूँगा तो फिर ये नहीं आएगा भाई। It means बीस हज़ार इंटू पॉइंट थ्री टू करूँगा तो राउंडेड ऑफ करने से छः हज़ार चार सौ आएगा। ठीक, मेरी बात समझने की कोशिश करना। अगर मैं एक्यूरेट ले लेता हूँ, एक्यूरेट, तो ये आंसर है, पर अगर मैं इसको वेट को राउंडेड ऑफ कर रहा हूँ पॉइंट डेसिमल के बाद पॉइंट दो डिजिट तक, तो आंसर 6400 आएगा। और इन्होंने क्या कर रखा है ये भी देख लेते हैं। इन्होंने राउंडेड ऑफ कर लिखा है, 32% ले लिया, उसके हिसाब से 6400 लाख का हमें रिस्क फ्री सिक्योरिटी एक्वायर करना पड़ेगा और 6400 लाख का एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी को बेचना पड़ेगा। सिंपल। तो कौन सी सिक्योरिटी बेचेंगे, एक्स वाई या जेड रेशो में, किस रेशो में, इस रेशो में बेच देंगे। वही पूछेगा, ऐसा क्वेश्चन तो किया है सर। हाँ, तो 6400 लाख। बताइए number of shares of each company to be dispose, कितने नंबर ऑफ शेयर्स बेचेंगे, कितने का बेचना है, 6400 लाख का, 6400 लाख का 30% ये बेचेंगे, 60% ये, 10% ये, तो 1920, 3840, 640। एक शेयर की कीमत ये दिया हुआ है, तो ये शेयर्स बेचेंगे एक्स लिमिटेड के, ये शेयर्स बेचेंगे वाई के, और ये शेयर्स बेचा जाएगा जेड लिमिटेड के। ये पॉइंट भी कवर हो गया हमारा। Advise the position to be taken in Nifty future and determine the number of contract to be bought or sold. क्या ये काम भी हमसे बिल्कुल आसानी से हो जाता है? यस। हमें क्या निकालना था? हमें निकालना था नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, और नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स का फॉर्मूला मैंने कुछ बताया था। Number of contracts is equal to Value of portfolio into target beta minus beta of portfolio divided by F into M into beta of future, जो कि वन लेते हैं। वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो कितना है? बीस हज़ार। टारगेट बीटा कितना रखना? पॉइंट नाइन फाइव। और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना है? One point four zero divided by future का प्राइस दिया eight two five zero, Nifty दो सौ दस और ये वन मान लेना, ठीक है। इसको कैलकुलेशन कर लेना भाई, इतना तो कर सकते हो। और कैलकुलेशन करने से नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स आ जाएँगे और नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स आए पाँच सौ उन five one nine contract short करेंगे या सोल्ड करेंगे, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। Five one nine contract short करेंगे तो वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया कि फाइव भी हो गया। लास्ट अब अब सुना, ये इंपॉर्टेंट है, पॉइंट नंबर एफ इंपॉर्टेंट है। Calculate the new systematic risk of portfolio, मतलब हमें निकालना है beta. If the company has taken position in Nifty future and two percent rise in Nifty. अब ध्यान से मेरी बात समझोगे, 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 समझोगे। बोलो बेटे बीटा कितना है? सब पोर्टफोलियो का अभी बीटा है वन पॉइंट फोर जीरो, बीस हजार। आपका कौन सा पोजीशन है? लॉन्ग। और निफ्टी कितने परसेंट से बढ़ रहा है? दो परसेंट से, तो दो into one point four zero, तो ये कितने परसेंट से बढ़ेगा? Two into one point four, sir ये बढ़ेगा टू पॉइंट एट परसेंट से। तो सबसे पहले प्रॉफिट बीस हज़ार इंटू टू पॉइंट एट, इसके बढ़ने से प्रॉफिट पाँच सौ साठ का, पाँच सौ साठ लाख का प्रॉफिट, ठीक है। हाँ सर, पाँच सौ साठ लाख का प्रॉफिट। लेकिन निफ्टी के बढ़ने से क्या होगा? लॉस। निफ्टी मतलब पाँच सौ उन्नीस कॉन्ट्रैक्ट है इंटू आठ हज़ार दो सौ पचास इंटू दो सौ दस, तो निफ्टी में कितना पैसा लगा है? पाँच सौ उन्नीस कॉन्ट्रैक्ट इंटू आठ हज़ार दो सौ पचास का एक, एक कॉन्ट्रैक्ट में दो सौ दस डिवाइडेड बाय एक लाख, तो सर उसमें लगा है eight nine nine one point six seven lakhs, और इसका दो परसेंट बढ़ने से हमें लॉस, शॉर्ट पोजीशन लिए तो बढ़ने से लॉस इंटू दो परसेंट, तो हमें लॉस है minus one seventy nine point eight three. तो ओवरऑल क्या सिचुएशन है?
ओवरऑल सिचुएशन है प्रॉफिट तीन सौ अस्सी point one six six, this is overall profit है तीन सौ अस्सी पॉइंट वन सिक्स सिक्स, ठीक है, ठीक है सर। तो परसेंटेज में बता सकती हूँ कि कितना परसेंट बढ़ गया पोर्टफोलियो, तीन सौ अस्सी point one six six divided by बीस हज़ार इंटू हंड्रेड, डिवाइडेड बाय बीस हज़ार इंटू हंड्रेड, तो परसेंटेज में आ गया वन पॉइंट नाइन परसेंट, जबकि यहाँ कितना टू परसेंट, दो परसेंट मार्केट में चेंज हुआ, तो, तो हमारे पोर्टफोलियो में दो परसेंट बढ़ने से मार्केट में प्रॉफिट कितने का हो रहा है, दो परसेंट का, लेकिन हमें पोर्टफोलियो का प्रॉफिट कितने का हो रहा है, वन पॉइंट नाइन परसेंट का। तो रेशियो निकल सकता है one point nine divided by two, तो आंसर आ जाएगा पॉइंट नाइन फाइव। क्या बीटा अचीव हो गया? यस, ये वाला बीटा अचीव हो गया। ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैं डेरिवेटिव्स में डिस्कशन कर चुका हूं, तो इस क्वेश्चन पे अब मैं ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा, ठीक है जी, ठीक है। तो चले, वही फाइनल हुआ होगा, point nine five beta achieve हो गया। बात कर रहे हैं हम, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू एग्जाम में आया हुआ है और नवंबर 2019 में ओल्ड सिलेबस में आया हुआ है। तो बच्चों न्यू सिलेबस वालों, आ, आपको ये क्वेश्चन आ सकता है, फार्मा नेट सेलेक्टिविटी का क्वेश्चन है। सर करवाओगे कि बिल्कुल नहीं, ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैं करवा चुका हूँ और कहाँ करवाया हूँ मैंने, यूट्यूब में। सर कहाँ है, खो गया है वो पता नहीं, दिख नहीं रहा, तो मैं जानता हूँ आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक देना पड़ेगा। आ, ये क्वेश्चन करना ही पड़ेगा, आपसे नहीं बनेगा हंड्रेड परसेंट अगर पहले नहीं किया है तो। तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, इस क्वेश्चन का लिंक है, प्रॉपर वीडियो है और उस वीडियो में मैंने डिस्कशन कर रखा है, ठीक है। याद रखना नवंबर 2019 में आया है ओल्ड सिलेबस में, तो बच्चों आपको भी आ सकता है जिनका न्यू सिलेबस है, ठीक है जी, ठीक है। अगला चैप्टर क्या होगा, म्यूचुअल फंड, उसमें भी ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, एक ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप बस सिक्योरिटी वैल्यूएशन में थोड़े ज़्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है जी। Thank you so much, bye bye.